प्रदान मंत्री जी ने स्वास्त जन आंदुनन बनाने की परिकल्पना कीती जो सागार होती जा रही है। आज के इस कारेक्रम में उपस्थीत भारत के कोटी-कोटी जनता के रवेश समराथ हमारे प्रदान मंत्री आदरनिया नरेंद्र भाई मोदी जी राजये पाल गुजरात महोदे आचारिया देवरत जी केंद्रिय स्वास्था मंत्री डोक्टर हर्शुपदन जी श्री अस्विनी कुमार चोबे जी उप्व मुख्य मंत्री आदरनिया सी नितिन भाई मंचस्त सब हमारे गुजरात के मंत्री शांस्वाद एम्स कमिटी के लोग भाईो और बेनों गुजरात की साड़े छे करोड की जंता की और से मैं प्रदान मंत्री जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज का यह दीन गुजरात के लिए खास दीन है आज आप गुजरात को एम्स ये से बड़े मेडिकल इंस्ट्यूट का उपहार देने जा रहे है इसके लिए मैं गुजरात की जंता की और से फिर से मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ आपके मारदर्सन में आज गुजरात मेडिकल हब बनने की और आगे बढ़ रहा है जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थे त अब आपने गुजरात को भारत का मेडिकल हब बनने का जो लक्ष तहीं किया था इसके लिए आपने कहीं प्रयास भी शुरू किये थे आज आपके वो प्रयास पुरी तरह से खली भूत हो रहे हैं आपके द्वारा शुरू की गई मा योजना गुजरात के गरीब और मध्य को देखते हुए हमने इसमें कुछ और सुवीधाय भी बढ़ाई है ताकि ज्यादा से ज्यादा गरीब लोगों को सुवीधा प्राप्त हो साथ ही आयुश्यमान भारत और दूसरी मेडिकल सेवायों भी गुजरात में बहुत ही अच्छे से लागु की गई है आपके द्व असे इस रूप में यह बताना चाहता हूं कि साल डौजार एक में गुजरात में केवल नव मेडिकल कॉलेज थे और मेडिकल सिटो की संख्या भी मात्र एक अजार के अग्तर थी वहाँ आज की बात करूँ तो गुजरात में आज 31 मेडिकल कोलेज है और मेडिकल सीटों की संक्या भी करीब 6,000 से ज़्यादा हो गई है रदान मंत्री जी आपकी दुरंदर सिता और परिश्रम के कारान आज एसिया की सबसे बड़ी सिवील उस्पिताल और UN मेता इंशुटिट ऑफ रिशर्स सेंटर्स जैसे वर्ड क्लास मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर गुजरात में मौजूद है इतना ही नहीं बिते कुछ सालों में हमने मेडिसिटी और एस्वीपी जैसे मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर को भी तयार किया है जिसने गुजरात की मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर और मेडिकल सर्वीसिस को एक नए मुकाम पर लाकर खड़ा किया है आज गुजरात में कोविड में भी इस इंफरस्ट्रक्चर के कारण काफी हमने कोविड के सामने संगर्स भी किया और काफी सफलता भी उसमें हासिल की गुजरात में आज भी 52,000 कोविड के बैड उपलब दे है और अच्छा इंफरस्ट्रक्चर उसमें भी किया है आपके मारत दर्शन और मेडिकल स्टाप के सपोर्ट के कारण कोवीड को अच्छे से कंट्रोल करने में भी सफलता पाई है मेडिकल सेक्टर में आज गुजरात एक बड़ी उपलब्दी याने एम्स को जोड़ने जा रहे है बारा सो करोड रुप्य की लागत से दो सो कड में एक मिसाल जगाँ पर बनाया जाने वाला ये एम्स दो साल में दो हजार बाईस में फुरू हो जाएगी इससे यहां मेडिकल तुरियम भी बढ़ेगा साथ साथ नई रोजगार भी उसको भी आउसर उसमें से पैदा होगा गुजरात में एम्स की स्थापना पुरे राज्य के लिए धोरों की बात है मुझे पुरा विश्वास है कि गुजरात को मेडिकल हब बनाने के लिए जिस संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं उसमें एम्स इंस्टूट एक मेल का पत्तर साबित होगी साथ ही मुझे यह भी विश्वास है कि आपके मारत बसन में गुजरात को मेडिकल हब बनाने का लक्स को भी जल्दी से पूरा करेंगे आपका मैं आभार प्रगट करता हूँ जैहिंद जैजेगर्वी गुजरात एम्स राजकोर्ट के निर्मान स्थल पर मौझूद हम सभी के लिए यह एक एतिहासिक छण है माननिये प्रधान मंतरी महोदय से सादर आगरा है कि वे रिमोट का बटन दबाकर अखिल भारतिये आउर्विज्ञान संस्थान राजकोर्ट का चिलानिया करें क्या है जीवन में हेल्थ और प्रदेश में हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्चर का महत्वर्ट ये बात हमें 2020 से अधिक कौन समझा सकता है लेकिन धन्य है ये धरा गुजरात की जहां दूर दर्शी नेत्रित्व ने बहुत पहले ही मेडिकल कॉलिज, मेडिकल इंफ्रस्ट्रक्चर और मेडिकल पॉलिसी की कमियों को पूरा किया गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हेल्थ इंशॉरंस नहीं हेल्थ अशॉरंस की नीती अपनाई गरीब के निशुलक इलाज की नई रीती बनाई स्वास्थ को गुजरात की तरक्की की सीड़ी बनाया इसलिए राश्ट्री और अंतर राश्ट्री स्तर के संस्थानों के साथ आज गुजरात देश के मेडिकल हब के रूप में उभरा है नकेवल आसपास के राजियों से बलकि पडोसी देशों के नागरिकों के लिए भी आयुशमान बना है गुजरात ओपरेशन कितना भी जटल क्यों न हो गुजरात के पास काबिल डॉक्टर्स की सेना तयार है तीस मेडिकल कॉलेजों के साथ जिसका दिन बदिन विस्तार भी हो रहा है मुख्यमंत्री विजेभाई रूपानी और उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ मंत्री नितिन भाई पटेल के नेत्रितों में कोविड-19 के समय में भी गुजरात ने अपने स्वभाव के अनुसार साहस और क्षमता का परिचय दिया 735 कोविड अस्पताल, 70,000 बेड्स, 1700 से अधिक धनबंतरी रत, 20 लाख से अधिक लोगों के घर-घर टेस्टिंग ड्राइव के साथ गुजरात ने कोरोना पर नकेवल काबू पाया बलकि गुजरात के हेल्थ मैनेजमेंट की सरहना, एम्स, नीती आयोग और डबल्यू एचो ने भी की मेडिकल के साथ फार्मा और वैक्सीन डिवेलप्मेंट क्षेत्र का भी विकास हुआ है यही वजह है जो आज कोरोना वैक्सीन के ट्रायल रन के लिए भी गुजरात का चयन हुआ है प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्शन में इस वर्ष गुजरात में पांच नए मेडिकल कॉलेजों में बाच सो MBBS सीटों की बढ़ोतरी होने जा रही है इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए गुजरात की मेडिकल यश गाथा में आज एक और स्वनिनिम अध्याय जुड़ने जा रहा है राजकोट एम्स राजकोट से सिर्फ 10 किलोमेटर की दूरी पर खंठेरी गाउं में स्थित होगा और इसका निर्माण 201 एकर में फैली विशाल भूमी पर 1195 करोड गुपयों की लागत से किया जाएगा राजकोट एम्स को फोर लेन हाईवे से जोड़ा जाएगा जिसकी राजकोट एपोर्ट से दूरी होगी महस 11 किलोमेटर चलिए अब डालते हैं राजकोट एम्स पर एक नज़र 750 बैद MBBS की 125 सीटें 75 नर्सिंग सीटें और लाइब्ररी छातरों के लिए हॉस्टिल ब्लॉंक्स डॉक्टर्स तथा नर्सिस के लिए बनेंगे रेजिदेंस क्वार्टर्स और मरीज के साथ आए व्यक्ति को रहने की सुविधा के लिए भी 250 लोगों की क्षमता की धर्मशाला इस संस्था में पहली बैच की पढ़ाई दिसंबर के तीसरे सप्तह से शुरू की जा चुकी है आरोग इक्षेत्र में विकास के प्रती प्रधान मंत्री जी की प्रतिवधता का ही परिणाम है आयुश्यमान भारत जैसी एतिहासिक योजनाएं उनके ही लक्ष को जमीन पर उतार रहा है गुजरात एम्ज राज कोट का शिला नयास करने जा रहे है प्रधान मंत्री नरेद्र मोदी आपसे सादर आग्रह है कि आप सभा को सम्बोधित करें नवश्कार केमशे गुजरात में ठंडी बंडी शेग नहीं गुजरात के राजपाल आचार्य देवरत जी मुख्य मंत्री श्रिमान वीजय भाहरुपाने विदान साबाश्पीकर श्री राजेंद्र श्रिवेदी जी केंद्रिय स्वास्त मंत्री श्रिवर्धन जी डेपुटी सियम भाई नितिन पतेल जी मंत्री मंडल के मेरे साथी स्रिमान अश्वीनी चववेजी मंशुप भाई मानविया उर्श्वतम रुपाला गुजरा सरकार में मंत्री अन्य सभी मंत्री गण, साउसद गण, धाराचब्य गण अन्य सभी महानुभाव, भाई और भेनों नया साल दस तक दे रहा है आज देश के मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर को मजबूत करने वाली एक और कड़ी जुढ रही है राजकोट में All India Institute of Medical Sciences का का सिलान्यास गुजरात के साथ साथ पूरे देश में स्वास्त और मेडिकल एजुशन के नेटवर्क को उसके करन बन मिलेगा भाई और भेनों साल 2020 को एक नई नेशनल हेल्थ फैसिलिटी के साथ विदाई देना इस साल की चुनोतियों को भी दर्साता है और नए साल की प्राफिक्ताओं को भी श्पष्ट करता है ये साल पूरी दुनिया के लिए स्वास्त के रुप में अभूत पूर्वज चुनोतियों का साल रहा है इस साल ने दिखाया है कि स्वास्त ही संपदा है ये कथा हमें अमारे पूर्वजों ने क्यों सिखाई है ये हमें बार बार क्यों रटाया गया है ये 2020 ने हमें भली भाती सिखा दिया स्वास्त पर जब चोट होती है तो जीवन का हर पहलू बुरी तरह से प्रभावित होता है और सिर्फ परिवार नहीं पूरा सामाजिक दाइरा उसकी लपेट में आ जाता है और इसलिए साल का ये अंतिम दीन भारत के उन लाखों डॉक्टर्स हेल्थ वारियर्स सफाई कर्मियों दवा दुकानों में काम करने वाले और दूसरे फ्रंट लाइन कोरोना युद्धाओं को याद करने का है जो मानवता की रक्षा के लिए लगातार अपने जीवन को पर जीवन को दाउं पर लगा रहे हैं कर्तव्य प्रत पर जिन साथियों ने अपना जीवन दे दिया हैं वे आज उन सब को आदर पुर्वक नमन करता हैं आजदेश उन साथियों को उन वैग्नानिकों को उन कर्मचारियों को भी बार बार याद कर रहा हैं जो कोरोना से लड़ाई के लिए जरूरी मेडिकल इंफास्रक्टर तयार करने में दिन रात जुटे रहें आज का दिन उन सत्पी साथियों की सराना का है जिनोंने इस मुश्किल दौर बहें गरीब तक भोजन और दूसरी सुविधाय पहुचाने में पूरे समर्पन के साथ काम किया इतना लंबा समय इतनी बड़ी आपदा लेकिन ये समाज की सामुहिक संगठिक ताकत समाज का सेवा भाव समाज की सम्वेदन सिलता उसी का नतिज़ा है कि देश वास्यों ने किसी गरीब को भी इस कठिनाई भरे दिनों में रात को भूका सोने नहीं दिया ये सब नमन के पात्र है आदर के पात्र है साथियों मुश्किल भरे इस साल ने दिखाया है कि भारत जब एक जूट होता है तो मुश्किल से मुश्किल संकट का सामना को वो सामना वो कितनी प्रभावी तरीके से कर सकता भारत ने एक जुड़ता के साथ जिस प्रकार समय पर प्रभावी कदम उठाएं उसी का प्रणाम है कि आज हम बहुत बहतर सिती में हैं जिस देश में एक सो तीस करोड से ज्यादा लोग हो गनी आबादी हो वहां करीब परीब एक करोड लोग इस बिमारी से लड़कर जीत चुके हैं कोरोना से पीडित साथ्यों को बचाने का भारत का रिकॉर्ड दुनिया से बहुत बहतर रहा है वहीं अब संक्रमन के मामले में भी भारत लगातार नीचे की तरब जा रहा है भाई और बहनों साल दोहजार बीस में संक्रमन की निराशा थी चिंताएं थी चारों तरफ सवालिया निशान थे दोहजार बीस की वो पहचान बन गई है लेकिन दोहजार इकीस इलाज की आशा लेकर के आ रहा है कि वैक्सिन को लेकर भारत में हर जरूरी तैयारिया चल रही है भारत में बनी वैक्सिन तेजी से हर जरूरी वर्ग तक पहुंचे इसके लिए कोशिश है अंतीम चरणों में हैं दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान चलाने के लिए भारत की तर्यारिया जोरों पर है मुझे विश्वास है कि जिस तरह बीते साल संक्रमन से रोकने के लिए हमने एक जुढ होका प्रयास किये उसी तरह टीका करन को सफल बनाने के लिए भी पूरा भारत एक जुढता से आगे बढ़ेगा साथियों गुझरात में भी संक्रमन को रोकने के लिए और अब तिका करन के लिए तैयारियों को लेकर प्रसंशनिय काम हुआ है बीते दो दसकों में जिस प्रकार का अब मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर गुझरात में तैयार हुआ है वो एक बड़ी वजह है कि गुझरात कोरोना चुनवती से बहतर तरीके से निपट पा रहा है एम्स राजकोर्ट गुझरात के हिल्थ नेटवर्क को और सशक्त करेगा मजबूत करेगा अब गंबीर से गंबीर बिमारियों के लिए राजकोर्ट में ही आधुनिक सुविधा उपलब्द हो रही है इलाज और सिख्षा के अलावा इससे रोजगार के भी अनेक अवसर तयार होंगे नए अस्पताल में काम करने वाले लगबग पांच हजार सीधे रोजगार उपलब्द होंगे इसके साथ साथ रहन सहन, खाने पीने, ट्रांसपोर्ट, दूसरी मेडिकल सुविधाओं से जुड़े अनेक अप्रत्यक्ष रोजगार भी यहां बनेंगे और हमने देखा है कि जहां बड़ा अस्पताल होता है तो उसके बहार एक छोटा शहर ही बस जाता है भाई और भेनों, मेडिकल सेक्टर में गुजरात के इस सभलता के पीछे दो दसकों का अनवरत प्रयास है समर्पन और संकल्प हैं बीते छे सालों में पूरे देश में जिस इलाज और मेडिकल एजुकेशन को लेकर जिस केल पर काम हुआ है उसका निस्चित लाब गुजरात को भी मिल रहा है साथियों बड़े अस्पतालों की स्थिती उन पर दबाव से आप भी भलिभाती परिचित है स्थिती ये थी कि आजादी के इतने दसकों के बाद भी सिर्फ छे एमस ही बन पाए थे 2003 में अटलजी के सरकार ने छे और एमस बनाने के लिए कदम उठाए थे उनके बनाते बनाते 2012 आ गया था यानि नव साल लग गये थे बीते छे सालों में दस नए एमस बनाने पर काम शुरू कर चुके हैं जिन में से कई आज पूरी तरह से काम शुरू कर चुके हैं एमस के साथ साथ देश में 20 एमस जैसे ही सूपर स्पेशलिटी होस्पिटल का निर्मार भी किया जा रहा है साथियों साल 2014 से पहले हमारा हेल्ट सेक्टर अलग अलग दिशा में अलग अलग एप्रोच के साथ काम कर रहा था प्राइमरी हेल्ट केर का अपना सिस्टम था गाउं में सुमिधाय नके बराबर थी हमने हेल्ट सेक्टर में होस्पिटल होलिस्टिक तरीके से काम करना शुरू किया हमने जहां एक तरफ प्रिवेंटिव केर पर बल दिया वहीं इलाज की आधुनिक सुमिधाओं को भी प्रात्विक्ता थी हमने जहां गरीब का इलाज पर होने वाला खर्च कम किया वहीं इस बात पर भी जोड दिया कि डॉक्टरों की संख्या में तेजी से वृद्धी हो साथियों आईश्मान भारत योजना के तहत देश भर के दूरदारत के इलाकों में लगभग देड़ लाख हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने के अभी तक इन में से पचास हजार सेंटर सेवा देना सुरू भी कर चुके हैं लगभग पाँच हजार गुजरात में ही हैं इस योजना से अब तक देश के करीब देड़ करोड गरीबों को पांच लाक रुपिये तक का मुप्त इलाज मिला है इस योजना ने गरीब भाई-बेहनों की कितनी बड़ी मदद की हैं इसके लिए एक आंकड़ा में देश को बताना चाहता हूँ सात्यों आईश्मान भारत योजना से गरीबों के लगबग 30,000 करोड रुपिये से ज़्यादा बचे हैं 30,000 करोड रुपिये ये बहुत बड़ा रकम है आप सोचिए इस योजना ने गरीबों को कितनी बड़ी आर्थिक चिंता से मुक्त किया है कैंसर हो, हार्ट की प्राब्लेम हो, किड्नी की परेशानी हो, अनेकों गंभीर बिमारियों का इलाज मेरे देश के गरीबों ने मुप्त कराया है और वो भी अच्छी अस्पतालों में सात्यों, बिमारी के दोरान गरीबों का एक और साती है जन आउशदी केंद्र, देश में लगवर, साथ हजार जन आउशदी केंद्र, गरीबों को बहुती कम किमत पर दवाईयां उपलब्द करा रहे हैं इन जन आउशदी केंद्रों पर दवाईयां करीब करीब नब्बे प्रतिशत तक सस्ति होती हैं, यहने सो रुपिय की दवाईयां दस रुपिय में मिलती हैं, साड़े तीन लाग से जादा गरीब मरीश हर रोज इन जन आउशदी केंद्रों का लाब ले रहे हैं, और इन केंद्रों की सस्ति दवाईयों की बज़े से गरीबों के हर साल आउशदन एवरेज छती सो करोड रुपिये खर्च होने से बच रहे हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी मदद हो रही हैं, वैसे कुछ लोगों के मन में सवाल उठ सकता हैं, कि आकिर सरकार इलाज का खर्च कम करने, दवाईयों पर होने वाले खर्च को कम करने पर इतना जोर क्यों दे रही हैं, साथिया, हम में से अधिकाउस उसी पुरुष्ट भूमी से निकले लोग हैं, गरीब और मद्यमबर्ग में इलाज का खर्च हमेशा से बहुत बड़ी चिंता रहा है, जब किसी गरीब को गंबीर बिमारी होती हैं, तो इस बात की संभावना बहुत जादा होती हैं, कि वो अपना इलाज कराए ही नहीं, इलाज के लिए पैसे न होना, गर के अन्य खर्च, अपनी जिम्मेदारियों की चिंता, व्यक्ति के वहवार में ये बड़लाव लाही देती हैं, और हमने देखा है, जब गरीब बिमार हो जाता है, पैसे नहीं होते हैं, तो क्या करता है, दोरे धागे की दुनिया में चला जाता है, पूजा पाड़ की दुनिया में चला जाता है, उसको लगता है, वही से बच जाओंगा, लेकिन वो इसलिए जाता है, हम ये न कहें कि वो उंदर सकता है। वो इसलिए जाता है कि उसके पास सही जगा पर जाने के लिए पैसे नहीं है। गरीब ही उसको परिशान कर लिए। साथ यो हमने ये भी देखा है कि जो वहवार पैसे की कमी की विज़र से बदल लाता है। वही वहवार जब गरीब के पास एक सुरक्षा कवर्थ होता है तो वे एक आत्मिस्वास में बदल जाता है आईश्मान भारत योजना के तहट गरीबों का इलाज लोगों की स्टिंता इस वहवार को बदलने में सफल रहा है जिसमें वो पैसे की कमी की वज़े से अपना इलाज कराने अस्पताल जाते ही नहीं थे और कभी-कभी तो मैंने देखा है कि घर के जो बुजूर्ख है चाहता बुजूर्ख नहीं 45-50 साल के आईए बड़े वैक भी वे इसलिए मिमार दमाई नहीं कराते हैं वो कहते कर्ज हो जाएगा तो सारा कर्ज बच्चों को देना पड़ेगा और बच्चे बर्बाद हो जाएंगे हैं कि जिन्दगी बरबार नहो इसलिए माबाप कि जीवन भर दर्द जेलते हैं और दर्द में ही मरते हैं क्योंकि कर्ज नहों दर्द जेले लेकिन बच्चों के नसिब में करद ना आये हैं इसलिए वो ट्रिट्मेंट नहीं कराते हैं खास पर यह भी सही है कि प्राइवेट हॉस्पिटल जाने के तो गरीब पहले कभी सोची नहीं पाता है अईश्वान भारत के बाद अब ये भी बदल रहा है सात्यों अपने स्वास्त की सुरक्षा का एसास इलाज के लिए पैसे की उतनी चिंता का न होना इसने समाज की सोच को बदल दिया है और हम इसके नतीजे भी देख रहे हैं आज हेल्थ और वैलनेस को लेकर एक सत्रत्रा आई है गंबीरता आई है और ये सिर्फ शहरों में हो रहा ऐसा नहीं है अब दूसरे देश के गावों में भी अब ये दूर सुदूर हमारे देश के गावों में भी ये जागरूता हम देख रहे हैं व्यावार में परिवर्तन के ऐसे उधारण अनिक शेत्रों में भी नजर आ रहे हैं जैसे सोचालयों की उपलब्दता से लोगों को स्वच्चता के लिए और जागरूत किया है हर गर जल अभियान लोगों को स्वच्च पानी सुनिशित कर रहा है पानी से होने वाली बिमारियों को कम कर रहा है रसोई में गैस पहुंचने के बाद न सिर्फ हमारी बहन बेटियों का स्वात सुधर रहा है बलकि पूरे परिवार में एक सकारत मक्ता की सोच आई है ऐसे ही प्रधान मंत्री सुरक्षज मात्रूत व अभियान के गर्मवती महिलाओं को रेगुलर चेक आपके लिए प्रोटसाइद किया है और चेकप के कारण उनको पहले से गंभीरता की तरफ इंगित कर दिया जाता है इसका लाब यह हो रहा है कि गर्भावस्ता के दोरां जो कॉम्प्रिकेटर केसिस होते हैं वो जल्दी पकड़ में आते हैं और उनका समय पर इलाज भी होता है वहीं प्रधान मंत्री वामात्रू बंद्रा योजना के द्वारा ये सुनिशित किया जा रहा है कि गर्भवती महलाओं को परियाप्त पोशन मिले देखभाल मिले पोशन अभ्यान ने भी उनमें जागुरुत्ता बढ़ाई है इन सारे प्रयासों का एक बहुत बड़ा लाब ये मिला है कि देश में maternal mortality rate माता मुर्त्युदर पहले के मुकामले काफी कम हो रहा है साथियों सिर्फ outcome पर परणाम पर ही focus करना काफी नहीं होता है impact महत्पुण है लेकिन implementation भी उतना ही महत्पुण है और इसलिए मैं समझता हूं कि व्यहवार में व्यापक परिवर्तन लाने के लिए हमें सबसे पहले प्रोसेस प्रक्रिया में सुधार करना आवश्यक होता है बीते वर्षों में देश पर इस पर देश ने इस पर बहुत जोड दिया गया है इसका नतीजा यह है हम देख रहे हैं कि देश के हिल सेक्टर में जहां जमीनी स्टर पर बढ़लावा रहा है और लोगों को जो सबसे बड़ी चीज मिली है वह एक्सेस स्वास्त सुविधाओं तक उनकी पहुँच और मैं स्वास्त और सिक्षा के एक्सपर्ट से आज यह भी आगरह करूंगा कि वो सरकार की इन योजनाओं का बेटियों की एजुकेशन पर जो प्रभावबढ़ा है उसका जरूर अध्यन करें यह योजना है यह जागरुता एक बड़ी वजय है जो स्कूलों में बेटियों की ड्रॉप आउट रेट में कमी ला रही है साथियों कि देश में मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए भी मिशन मोड पर काम चल रहा है मेडिकल एजुकेशन की मनेजमेंट में जूरी समस्याओं में रिफॉर्म्स किये पारम-पारीग भारतिये चिकित्सा से जूरी सिक्षा में भी जरूरी रिफॉर्म्स किये नेशनल मेडिकल कमिशन बनने के बाद हेल्थ एजुकेशन में कॉलिटी भी बहतर होगी और कॉन्टिटी को लेकर भी प्रगति होगी ग्रेजुएट्स के इसे नए कदमों से जरूरत और गुणवत्ता दोनों स्तर पर काम किया जा रहा है साथियों लक्ष ये हैं कि हर राज्य तक एम्स पहुंचे और हर तीन लोग सभाक्षेत्र के बीच में एक मेडिकल कॉलेज जरूर हो इनी प्रयासों का प्रणाम है कि बीते छे साल में MBBS के 31,000 नहीं सीटे और पोस्ट ग्रेजुएट के में 24,000 नहीं सीटे बढ़ाई गई है साथियों हेल्ट सेक्टर में भारत जमीनिस्टर पर बड़े परिवर्तन की और बढ़ रहा है अगर 2020 हेल्थ चलेंजिस का साल था तो 2021 हेल्थ सॉलूशन का साल होने वाला है 2021 में विश्व स्वास्त को लेकर और ज्यादा जागुरु होकर समाधानों के तरफ बढ़ेगा भारत ने भी जिस तरह 2020 में हेल्थ चैलेंजिस में से निपटने में अपना योगदान दिया है वो दुनिया ने देखा है मैंने शुरू में इनका जिक्र भी किया है सात्यों भारत के यह योगदान 2021 में हेल्थ सॉलुशन्स के लिए सुलुशन्स के स्केलिक के लिए महतवपुन होने बाला भारत future of health और health of future दोनों में ही सबसे महत्वपुन रोल निबाने जा रहा है जहां दुनिया को competent medical professionals भी मिलेंगे उनका सेवा भाव भी मिलेगा यहां दुनिया को mass immunization का experience भी मिलेगा और expertise भी मिलेगी यहां दुनिया को health solutions और technology को integrate करने वाले startups और startup ecosystem भी मिलेगा यह startups healthcare को accessible भी बना रहे हैं और health outcomes को improve भी कर रहे हैं साथियों आज हम सब यह देख रहे हैं कि बिमारिया अब कैसे globalize हो रही है इसलिए यह समय की है और यह समय है कि health solutions भी globalize हो दुनिया एक साथ आकर प्रयास करे रिस्पॉंड करे आज अलग थलग प्रयास silos में काम करना यह रास्ता काम आने वाला नहीं है रास्ता हैं सब को साथ लेकर चलना सबके लिए सोच रहा है और भारत आज एक ऐसा global player है जिसने यह करके दिखाया है भारत ने दिमांड के मुताबिक एड़क्ट इवाल एंड एक्स्पांड करने की अपनी शम्ता को साबित किया है हम दुनिया के साथ आगे भड़े कि क्लेक्टिव एफर्स में वेल्व एडिशन किया और हर चीज से ऊपर उठर हमने सिर्फ और अब सिर्फ मानवता को कैंदर में रखा मानवता की सेवा की आज भारत के पास शम्ता भी है और सेवा की भावना भी है इसलिए भारत ग्लोबल हेल्थ का नर्व सेंटर बनकर उपरा है कि 2021 में हमें भारत की इस भूमिका को और मजबूत करना है साथियों हमारी यहां कहते हैं कि सर्वम अन्य परित्यज्य शरिरं पालिये दतह याने सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता शरीर के स्वास्त की रक्षा ही है सब कुछ छोड़कर पहले स्वास्त की ही चिंता करनी चाहिए नए साल में हमें इस मंत्र को अपने जीवन में प्रात्मिक्ता के साथ उतारना है कि हम स्वस्त रहेंगे देष स्वस्त रहेंगा और हम ये भी जानें जोप ouais फिट इंडिया ओमें चल रहा है वो शिरमन वे अधूम्मी乐 के लिए इसा हैest नहीं है हर उमडे कहलों ये fit इंडिया moment से जूडने चाहिए और ये मौसम भी fit इंडिया के अपने moment को गति देने के लिए बहुत अच्छा है कोई परिवार ऐसा नहों चाहे योग की बात हो चाहे fit इंडिया की बात हो हमें अपने आपको स्वस्त रखना ही होगा बिमार होने के बाद जो परेशानिया होती है स्वस्त रखने के लिए उतने प्रहत्त नहीं करने पड़ते हैं और इसलिए fit इंडिया इस बात को हम हमेशा याद रखे अपने आपको fit रखे अपने देश को fit रखे ये भी हम लोगों का करता वे हैं राजकोर के मेरे प्यारे भाईयों बहनों गुजरात के मेरे प्यारे भाईयों बहनों ये बात न भूलें कि कोरणा संक्रमन गड़ जरूर रहा है लेकिन यह ऐसा वाइरस है जो तेजी से फिर चपेट में ले लेता है इसलिए दोगज की दूरी मास्क और सैनिटेशन के मामले में धील बिल्कुल नहीं देनी है नया साल हम सभी के लिए बहुत खुश्यां लेकर के आए आपके लिए और देश के लिए नया साल मंगल हो लेकिन मैं ये भी कहूँगा मैं पहले कहता था जब तक दवाई नहीं तब तक दिलाई नहीं बार बार कहता था अब दवाई सामने दिख रही है कुछी समय का सवाल है तो भी मैं कहूँगा पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी कडाई भी भरतनी है और दवाई भी लेनी दवाई आ गई तो सब छुट मल गई ये ब्रह्म में मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्ञानिक यही कहते है और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2021 का दवाई भी और कडाई भी दूसरी एक बाद हमारे देश में अफ़ाओं का बाजार जरत तेज रहता है भाती भाती के लोग अपने नीची स्वात के लिए कभी घेर जिम्मारा वेफार के लिए भाती भाती अफ़ाइं फ़राते हैं हो सकता है जब वैक्षिन का काम पारंभ हो तो भी अफ़ाओं का बाजार भी उतना ही किसी को बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है इसकी परवा किये बिना न जाने अंगिनत काल्पनिक जूप फैलाए जाएंगे कुछ मात्रा में तो सुरू भी हो चुके हैं और भोले भाले गरीब लोग या कुछ बदिरादे से काम करने वा लाते हैं मेरा देश स्वास्यों से आगर होगा कि कोरोना के खिलाब एक अंजान दुश्मन के खिलाब लड़ाई है कि अप्फाओं के बाजार गर्म नहोंने दें हम भी सोचल मिडिया में कुछ भी देखा बीना फॉरवर्ड न करें हम भी एक जिम्म्यवार नागरी के हम सब अपने तरफ से जिम्म्यवारी उठाएं और जिन लोगों के लिए पहले ये बात पहुंचानी है उन भी हम पूरी मदद करें जैसे ही वक्षिन का मामला आगे बढ़ेगा देश वास्यों को समय पर उसकी सूचना मिलेगी मैं फिर से एक बार 2020 के लिए आप सब को बह आप दाना दर्शन धे रहाँचे आपना असिरवाद मनी रहाँचे मारा माटे दूखनी पन गडी छे कानके मारा एक अच्छा मित्र बाय अभवे भार्दवाच एमना में गुमावी दीदा कोरुनाने कारणे गुमावी दीदा आजे जार राजकोट वास्यों ने बच्च गुजरात वास्यों हेम्स गुजरात ना कौने कौना अरुट अच्छe सब गुजरात वा स्वर्याद मने अने अहने काने शुब कामना ओْ Yoga नवार्शने कुप खुब कामना हो धन्यवाद लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले